अगर मैं ये कहूँ कि चलिए दिल्ली का एग्जांपल लेता हूँ, दिल्ली की बावलियों को रिवाइव कर लेते हैं, रिवाइव हो भी चुकी हैं, पानी है उनमें, चार बावलियों में से पानी इस्तेमाल हो रहा है, लाल किले की बावली, फिरोज शाह कोटला की बावली, पुराने किले की बावली और मटिया महल की बावली, इसमें से पानी निकाल के बाकायदा वहाँ के सारे लॉन्स वगैरह में सर्कुलेट किया जा रहा है। आ, मुझे पता नहीं अरब सराय में ये हो रहा है कि नहीं, बट बाकी जगह तो हो रहा है। आ, लेकिन जो बाकी की बावलियाँ हैं उन्हें क्यों नहीं रिवाइव किया जा सकता? एक जो बावलियाँ हैं वो एएसआई के अंडर है।
दूसरा भी सवाल, मैं सॉरी आपको बीच में काट रही हूँ, क्योंकि मॉडर्न सर्क्यू वाटर सर्कुलेशन सिस्टम के साथ इसे जोड़ा जाना।
मैं उसी पे आ रहा था कि अगर मुझे इसको पाइपलाइन में लेके आना तो मुझे दिल्ली जल बोर्ड चाहिए।
हम्म।
So archaeological survey of India, Delhi Jal board, और वो जिस लैंड से वो होके गुजरेगा वो या डीडीए का होता है या एमसीडी का होता है। अब ये तीन एजेंसीज को एक साथ आना है। मान लीजिए वो एक टेबल पर आ भी गई, चांसेस थोड़े से कम हैं लेकिन मान लीजिए आ गई। उसके बाद प्रॉब्लम ये आती है जो इंडिया का A M A S R act है, जिसके तहत कि आप किसी भी मॉन्यूमेंट को डीफेस नहीं कर सकते, खराब नहीं कर सकते, वो आड़े आ जाता है, क्योंकि बावली में से पानी निकालेंगे कैसे? पाइप डालेंगे।
पाइप डालेंगे।
पाइप डालने के लिए या तो दीवार तोड़ के डालिए या ऊपर ऊपर से डालिए, बोथ आर डिफेसमेंट।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप दोनों केसेस में बावली को खराब कर रहे हैं, या उसके एस्थेटिक्स को खराब कर रहे हैं या उसके स्ट्रक्चर को तोड़ रहे हैं। तो जब तक फिर वो act modification is not easy, क्योंकि अगर एक्ट मॉडिफाई कर दिया कि यहाँ पे ये डाल सकते हो तो फिर तो स्काई इज द लिमिट, फिर तो मैं लाल किला तोड़ के एक मल्टी स्टोरी भी बना सकता हूँ। तो ये इतना आसान नहीं है, कहना आसान है। तो एक चैलेंज ये है। दूसरा चैलेंज ये है कि अगर मैं खाली बावलियों को रिवाइव कर देता हूँ, खाली रिवाइव करने से कुछ नहीं होगा।
हम्म।
हमने गंडक की बावली को किया, हमने राजों की बावली को क्लीन किया, में पानी भर गया, अब उस पानी पे काई जमी हुई है। हालांकि काई उतनी बुरी नहीं होती है, बट वो बुरी तब नहीं है अगर उसमें मछलियाँ भी हों, उनमें मछलियाँ नहीं है तो वो काई खराब खराबी कर सकती है।
वो मॉन्यूमेंट को भी वीक करेगी
वीक नहीं, वीक नहीं करेगी, लेकिन पानी सड़ जाएगा, मच्छर पैदा होंगे, वहाँ वो प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, वाटर बॉर्न डिजीजेस स्टार्ट हो जाएंगी।
और बीमारियां पनप सकती हैं। जी।
बट अगर उसमें मछलियाँ डाल दी जाएं तो वो उसी काई को खा के फिर वहीं पे पक्षी आना शुरू हो जाएंगे जो उन मछलियों को खाएंगे, एक पूरा इकोसिस्टम बन जाएगा उसका।
इकोसिस्टम डेवलप हो जाएगा।
जैसा हमारा हौज़ खास की जो लेक है उसमें बना हुआ है, हौज़ खास की लेक में जो हरी पूरा पानी हरा है, वो हरा अच्छा है, उसकी वजह से वहाँ पक्षी आ रहे हैं, उसकी वजह से वहाँ बैट्स आ रहे हैं, क्योंकि वो मछलियाँ और वो काई और वो पक्षी, उनका पूरा एक चेन बना हुआ है, फूड चेन बना हुआ है।